हाय फ्रेंड्स <clears throat> तो आज हम चालू करेंगे मॉडर्न फिजिक्स के लेक्चर नंबर सिक्स के साथ। आज का टॉपिक है हमारा पार्टिकल Diffraction and Waves। तो इस वीडियो चालू होने से पहले एक Disclaimer और एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें 1000 सब्सक्राइबर्स के मार्क तक पहुंचने में मदद कीजिए। अब वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिए। और अभी हम चालू करते हैं वीडियो के साथ। तो टॉपिक है वेव्स एंड पार्टिकल Diffraction। तो पहले हम पढ़ लेते हैं वेव्स के बारे में। Okay, the quantity whose variations make up matter waves is called wave function. Okay, that is denoted by this, ये, ये जो होता है साई, उसे डिनोट करते हैं और इसका खुद का कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं होता है, क्योंकि आ, मान लेते हैं इसकी वैल्यू मान लीजिए पॉइंट टू है या माइनस पॉइंट टू है, तो अगर हम किसी पार्टिकल की at a given point in the space होने की प्रोबेबिलिटी बात करें तो वो तो ज़ीरो से वन ही होगा, तो माइनस पॉइंट टू का कुछ मतलब बनता नहीं है। तो हम बात करते हैं मॉड साई के स्क्वायर का at a given time t. Okay, and the probability of experimentally finding the body described by psi at a coordinate x comma y comma z at the time t is directly proportional to the square of the um, this magnitude of psi at that given time t. उसके अलावा हम नेक्स्ट चीज़ पे आते हैं कि मान लेते हैं कि जो पार्टिकल वेलोसिटी है वो है v और जो de Broglie wavelength, sorry wavelength नहीं, वेव वेलोसिटी है वो है vp। तो हमें पता है vp क्या हुआ, फ्रीक्वेंसी इंटू लैम्डा। ओके, तो h nu equal to gamma m c square. अब ये कैसे आया, h nu क्या हो, क्या होता है, ये होता है उसका आम एनर्जी, करेक्ट। अब h nu हो गया एनर्जी, तो ये एम सी स्क्वायर क्या होता है, ये होता है इलेक्ट्रॉन, जैसे अगर हम इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हो मतलब कोई भी, ओके, तो वो होता है उसका रेस्ट पे, रेस्ट मास एनर्जी, करेक्ट। तो और ये गामा है वो रिलेटिविस्टिक फैक्टर, तो एनर्जी कितनी हो गई, gamma into M C square, तो h nu equal to gamma into M C square हो गया। फिर हमने वीपी, ये वेव की वेलोसिटी है, पार्टिकल की वेलोसिटी नहीं है, वेव वेलोसिटी वीपी को लिखा फ्रीक्वेंसी इंटू लैम्डा। ओके, अब हमें पता है कि यहाँ से फ्रीक्वेंसी कितनी आती है, gamma M C square by H, तो gamma M C square by H डाल दिया, और लैम्डा हमें पता है कितना होता है, एच बाय गामा पी, इधर एच बाय गामा पी डाल दिया। हो, हमने नॉर्मली एच बाय पी पढ़ा होता है प्लस टू लेवल पे, पर गामा जो है वो रिलेटिविस्टिक फैक्टर है। गामा की वैल्यू कितनी होती है, one by under root of one minus v square by c square. Okay, और पी क्या होता है? Momentum that is equal to M V V क्या है? पार्टिकल वेलोसिटी है। वेव वेलोसिटी नहीं है पार्टिकल की वेलोसिटी है। तो गामा और गामा इधर से कैंसिल ये एम वी है एम और एम कैंसिल एच और एच कैंसिल तो वी पी आ गया सी स्क्वायर बाय वी ये रिलेशन आ गया हमारे पास, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम पढ़ेंगे पार्टिकल Diffraction के बारे में। ये जो है पार्टिकल Diffraction का एक्सपेरिमेंट ये कंफर्म करता है existence of de Broglie waves अब बेसिकली ये हम अभी इसमें पढ़ने वाले हैं डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट इसमें क्या है कि एक वोल्टेज सोर्स है, उससे एक कॉयल को कनेक्ट किया हुआ है। ये बेसिकली एक इलेक्ट्रॉन गन की तरह काम कर रहा है। यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होते हैं, वो जाके इस एक निकल ब्लॉक, इस निकल क्रिस्टल को हिट करवाए जाते हैं और उससे स्कैटरिंग होती है उनकी। अब जो स्कैटरिंग होती है उसे डिटेक्ट करने के लिए इधर एक इलेक्ट्रॉन डिटेक्टर लगाया गया है। अब ये जो डिटेक्टर है ये एक्चुअली एक मूवेबल डिटेक्टर है जो ऐसे गोल, मतलब एक एक गोल से पाथ, मतलब सर्कुलर पाथ में कह सकते हैं, घूम सकता है। ओके, तो जब हम क्या सोच रहे थे पहले, जब ये एक्सपेरिमेंट हुआ था मतलब, तब लोग क्या सोच रहे थे कि क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन्स हैं, पार्टिकल नेचर मान के चल रहे थे, तो मतलब पार्टिकल नेचर अगर है, ओके, अज्यूम कर लेते हैं, तो हर जगह इक्वल स्कैटरिंग होनी चाहिए थी, ये एक्सपेक्टेड रिजल्ट था। पर ऐसा हुआ नहीं। जब हमने इसे अलग-अलग एंगल्स पे सर्कुलर पाथ में घुमा के देखा ना इस इलेक्ट्रॉन डिटेक्टर को, तो हमें ये पता चला कि भाई आम, ये अलग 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 एंगल्स पे अलग अलग इंटेंसिटी, मतलब अलग अलग जो नंबर ऑफ स्कैटर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, वो अलग अलग मिल रहे हैं। अब ये नंबर ऑफ स्कैटर्ड इलेक्ट्रॉन्स अगर अलग अलग मिल रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है, मतलब इधर एक्चुअली मैक्सिमास और मिनिमास मिल रहे थे। तो हमने ये इंटरफेयर किया कि यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है। अब ये सुपर पोजिशन का जो हुआ जिसमें कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव आ रहा है, ये तो सिर्फ वेव्स के लिए एप्लीकेबल होता है। मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं इनका पार्टिकल नेचर तो है ही, प्लस इनका क्या कहते हैं, हम कह सकते हैं कि एक्चुअली हम कह सकते हैं कि इसका वेव नेचर है। तो इससे ये मतलब हम इंटरफेयर कर सकते हैं कि nature of the wave nature of electron was established by this experiment. फिर हम नेक्स्ट टॉपिक पे जाते, मतलब सेम टॉपिक में ही नेक्स्ट पार्ट पे जाते हैं। उसमें हमने प्लॉट किया है graph for the phi. Phi angle क्या है? वो है जिस जो एंगल At which the electrons collide with the nickel surface. Okay, और स्कैटरिंग इधर लिखा है angle between the incident beam and the crystal surface is the angle phi. अब ये जो एंगल फाई है इसका versus the number of scattered electrons का ग्राफ प्लॉट किया गया, तो ये इस तरह का कुछ ग्राफ आया और यहाँ पे किंक टाइप का हम कह सकते हैं कि हमें एक पॉइंट मिला। ओके, और ये पॉइंट मिला 50 डिग्रीज पे और ये 54 वोल्ट पे जब ग्राफ प्लॉट किया गया तब आया। अब हमें कंफर्म करना है इस एक्सपेरिमेंट को, तो हमने पहले क्या किया कि इसे ये तो हमें मिला एक्सपेरिमेंट से जो था डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट, तो हमने इस एक्सपेरिमेंट को कंफर्म करने के लिए इसमें ब्रैग्स इक्वेशन लगाया, two D sine theta equal to N lambda, N for N equal to one हमने कैलकुलेशंस की तो lambda equal to two D sine theta आया। और उस जब एक्सपेरिमेंट ये परफॉर्म किया गया था उसके लिए डी और थीटा की वैल्यूज थी 0.091 नैनोमीटर एंड 65 डिग्री रिस्पेक्टिवली। ओके, तो इसे इधर पुट करने से हमें लैम्डा की वैल्यू मिली 0.165 नैनोमीटर। ये आया एक्सपेरिमेंट और ब्रैग्स इक्वेशन को एक साथ लगाने पे हमें ये वेवलेंथ मिली। अब ये तो हुआ एक्सपेरिमेंटल, अब हमें इसे किसी और थियोरेटिकल आस्पेक्ट, थियोरेटिकल कंसेप्ट से भी क्रॉस चेक करना पड़ेगा इसकी वैलिडिटी हम एस्टेब्लिश करने के लिए। तो हमने क्या किया, हमने इधर लगाया डी ब्रॉगली कंसेप्ट। अब उसमें क्या है, हमने रेस्ट, रेस्ट एनर्जी कैलकुलेट की इलेक्ट्रॉन की by M C square that is equal to 0.51 mega electron volt आती है। और इस केस में 54 वोल्ट पे जो एनर्जी है वो, वो हो गई 54 इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स। ओके, अब हमें पता है cos 54 electron volts is much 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 lesser than 0.51 mega electron volts. तो हम यहाँ पे रिलेटिविस्टिक फैक्टर को 1 अज्यूम कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो हमें काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो उसकी रेस्ट एनर्जी से तो बहुत ही ज़्यादा कम है, तो रिलेटिविस्टिक फैक्टर 1 हो गया। अब ये व-, ये 1 क्यों हुआ, क्योंकि we by सी का जो रेशियो था वो much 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 less than 1 था, उसके लिए गामा इक्वल टू 1 आ गया। तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर। तो पी को हमने क्या लिखा, under root of 2 into mass of electron into kinetic energy of electron. तो 2 into mass into kinetic energy of electron in joules, हम ऐसा यूनिट्स में कर रहे हैं। तो उससे हमें मिला कि मोमेंटम आ गया four into ten power minus twenty four K G metre per second. ये माइनस ट्वेंटी फोर है, शायद थोड़ा स्कैन में अच्छे से दिख नहीं रहा है। तो हमने अब इस मोमेंटम के लिए डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस लगाया और लैम्डा कैलकुलेट किया बाय एच बाय पी, तो वो आया 0.166 नैनोमीटर। हमने ऊपर देखा था एक्सपेरिमेंटल आया था 0.165 नैनोमीटर और थियोरेटिकल कंसेप्ट जो है डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस उससे आया 0.166 नैनोमीटर। तो इससे जो डेविसन, डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट था उसका हम कह सकते हो एक एस्टेब्लिश हो गया उसकी एक्चुअली मतलब एक क्रॉस चेक हो गया। ओके और बस आज के वीडियो के लिए इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें वन थाउज़ेंड सब्सक्राइबर्स प्लीज़ पहुंचाने में मदद कीजिए। Thank you.